नमस्कार सभी को, मैं देवेंद्र पाल स्वागत करता हूं आप सभी का D.S.P Coaching centre में। देखिए आज की वीडियो में हम DSEU junior assistant के लिए दिल्ली सामान्य ज्ञान में दिल्ली के सभी पर्यटन स्थल से रिलेटेड क्वेश्चंस कंप्लीट करेंगे। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस टॉपिक से आपके एग्जाम में दो तीन क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे। और देखिएगा दिल्ली सामान्य ज्ञान की प्लेलिस्ट देखने के लिए डिस्क्रिप्शन चेक करें, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप वहां से हमारी दिल्ली general awareness की सभी वीडियो देख सकते हैं। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिएगा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, संसद भवन की नींव किस वर्ष में रखी गई थी? संसद भवन की नींव किस वर्ष में <laughs> रखी गई थी? तो देखिएगा वर्ष 1921 में, यानी 1921 में, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड, केंद्रीय सचिवालय को कितने ब्लॉकों में विभक्त किया गया है? केंद्रीय सचिवालय को कितने ब्लॉकों में विभक्त किया गया है? तो देखिएगा दो ब्लॉकों में विभक्त किया गया है, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं question number third, India Gate किस वर्ष बनकर तैयार हो गया था? इंडिया गेट किस वर्ष बनकर तैयार हो गया था? तो देखिएगा वर्ष 1931 में, यानी 1931 में इंडिया गेट बनकर तैयार हो गया था, याद रखिएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ। देखिएगा राजा सवाई जयसिंह ने सबसे पहले जंतर मंतर का निर्माण कहाँ करवाया? राजा सवाई जयसिंह ने सबसे पहले जंतर मंतर का निर्माण कहाँ करवाया? तो देखिएगा नई दिल्ली में करवाया। कहाँ पर? नई दिल्ली में, याद रखिएगा सभी। ऑप्शन नंबर भी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, दिल्ली में जंतर मंतर का निर्माण राजा सवाई सिंह सवाई जय सिंह ने कब करवाया? दिल्ली में जंतर मंतर का निर्माण राजा सवाई जय सिंह ने कब करवाया? तो देखिएगा 1724 में, यानी 1724 ईस्वी में। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिएगा दिल्ली का गोल डाकखाना पहले ब्रिटिश काल में किस नाम से जाना जाता था? दिल्ली का गोल डाकखाना पहले ब्रिटिश काल में किस नाम से जाना जाता था? तो देखिएगा अलेक्जेंडर। किस नाम से जाना जाता था? अलेक्जेंडर के नाम से जाना जाता था, याद रखिएगा सभी, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर सेवन। देखिएगा तीन मूर्ति भवन आज़ादी के बाद किसका निवास स्थान बन गया? तीन मूर्ति भवन आज़ादी के बाद किसका निवास स्थान बन गया? तो देखिएगा जवाहरलाल नेहरू का। किसका? जवाहरलाल नेहरू का, याद रखिएगा सभी। ऑप्शन नंबर भी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट, भारत में सिटी फोर्ट में खेलगांव का निर्माण किसके लिए हुआ था? भारत में सिटी फोर्ट में खेलगांव का निर्माण किसके लिए हुआ था? तो देखिएगा ऑप्शन नंबर ए, एशियाड के लिए। किसके लिए? एशियाड के लिए, याद रखिएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, रिट्रीट सेरेमनी कहाँ मनाया जाता है? रिट्रीट सेरेमनी कहाँ मनाया जाता है? तो देखिएगा विजय चौक पर। कहाँ पर? विजय चौक पर, याद रखिएगा सभी। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, विजय चौक। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, देखिएगा, मैडम तुसाद संग्रहालय किस स्थान पर अवस्थित है? मैडम तुसाद संग्रहालय किस स्थान पर अवस्थित है? तो देखिएगा कनॉट प्लेस पर। कहाँ पर? कनॉट प्लेस पर, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन, चांदनी चौक का निर्माण कब हुआ था? चांदनी चौक का निर्माण कब हुआ था? तो देखिए 1648 ईस्वी में। कब हुआ था? 1648 ईस्वी में। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। देखिएगा चांदनी चौक का निर्माण किसने करवाया था? चांदनी चौक का निर्माण किसने करवाया था? तो देखिएगा जहां आरा ने। किसने करवाया था? जहां आरा ने। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन। देखिएगा निम्नलिखित में से कौन चांदनी चौक में स्थित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन चांदनी चौक में स्थित नहीं है? तो देखिएगा अक्षरधाम मंदिर। कौन? अक्षरधाम मंदिर, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं question number fourteen, Begum Samru palace पर किस बैंक का आधिपत्य है? बेगम समूर पैलेस पर किस बैंक का आधिपत्य है? तो देखिएगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। किसका? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। देखिएगा चुन्नामल हवेली दिल्ली में किस जगह पर स्थित है? चुन्नामल हवेली दिल्ली में किस जगह पर स्थित है? तो देखिएगा चांदनी चौक पर। कहाँ पर? चांदनी चौक पर, याद रखिएगा सभी। ऑप्शन नंबर बी चांदनी चौक इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, पराठे वाली गली कहाँ स्थित है? पराठे वाली गली कहाँ स्थित है? तो देखिएगा चांदनी चौक पर। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। देखिएगा दिल्ली का हृदय स्थल कनॉट प्लेस किस वर्ष अस्तित्व में आया? यानी दिल्ली का हृदय स्थल कनॉट प्लेस किस वर्ष अस्तित्व में आया? तो देखिएगा वर्ष 1921 में। कब? वर्ष 1921 में, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन, सबसे बड़ा तिरंगा कनॉट प्लेस में कहाँ लगाया गया है? सबसे बड़ा तिरंगा कनॉट प्लेस में कहाँ लगाया गया है? तो देखिएगा सेंट्रल पार्क पर। कहाँ पर? सेंट्रल पार्क में, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, दिल्ली का इंपीरियल होटल कहाँ स्थित है? दिल्ली का इंपीरियल होटल कहाँ स्थित है? तो देखिएगा कनॉट प्लेस में। कहाँ पर? कनॉट प्लेस में। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निम्नलिखित में से किस बाग को क्वींस गार्डन कहा जाता है? निम्नलिखित में से किस बाग को क्वींस गार्डन कहा जाता है? तो देखिएगा बेगम के बाग को। किसको? बेगम के बाग को क्वींस गार्डन कहा जाता है, याद रखिएगा सभी। ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, देखिएगा किस बाग को अंग्रेजों ने क्लब में परिवर्तित किया? किस बाग को अंग्रेजों ने क्लब में परिवर्तित किया? तो देखिएगा रोशन आरा बाग को क्लब में परिवर्तन किया गया था अंग्रेजों के द्वारा। याद रखिएगा सभी, option number C Roshan Ara Bagh. चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, कुदसिया बाग का निर्माण किसके शासनकाल में हुआ? कुदसिया बाग का निर्माण किसके शासनकाल में हुआ? तो देखिएगा अहमद शाह के शासनकाल में। किसके? अहमद शाह के शासनकाल में, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। देखिएगा निम्नलिखित में से किस बाग में तितली संरक्षण का कार्य होता है? निम्नलिखित में से किस बाग में तितली संरक्षण का कार्य होता है? तो देखिए लोधी गार्डन। कहाँ पर? लोधी गार्डन में तितलियों के संरक्षण का कार्य होता है, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, मुगल गार्डन कब खोला जाता है? मुगल गार्डन कब खोला जाता है? तो देखिएगा फरवरी से मार्च के बीच में। कब? फरवरी से मार्च के बीच में खोला जाता है, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। देखिएगा राष्ट्रीय अभिलेख अभिलेखागार कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय अभिलेखागार कहाँ स्थित है? तो देखिएगा जनपथ पर। कहाँ पर? जनपथ पर, याद रखिएगा सभी, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स। देखिएगा पक्षी सॉरी पक्षी चिकित्सालय कहाँ स्थित है? पक्षी चिकित्सालय कहाँ स्थित है? तो देखिएगा चांदनी चौक में। कहाँ पर? चांदनी चौक में पक्षी चिकित्सालय स्थित है, याद रखिएगा सभी, चांदनी चौक इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, नेहरू तारामंडल दिल्ली में कहाँ स्थित है? नेहरू तारामंडल दिल्ली में कहाँ स्थित है? तो देखिएगा तीन मूर्ति भवन में। कहाँ पर? तीन मूर्ति भवन में, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट। देखिएगा गुड़िया संग्रहालय की स्थापना किसने की थी? गुड़िया संग्रहालय की स्थापना किसने की थी? तो देखिएगा के शंकर पिल्लई। किसने की थी? के शंकर पिल्लई, याद रखिएगा सभी, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, के शंकर पिल्लई। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, राष्ट्रीय रेल परिवहन संग्रहालय कब स्थापित हुआ? राष्ट्रीय रेल परिवहन संग्रहालय कब स्थापित हुआ? तो देखिएगा वर्ष उन्नीस सौ सतहत्तर में, याद रखिएगा सभी, वर्ष उन्नीस सौ सतहत्तर में। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी। देखिएगा जीवन भारती भवन का वास्तुकार कौन था? जीवन भारती भवन का वास्तुकार कौन था? तो देखिएगा चार्ल्स कोटिया। कौन था? चार्ल्स कोटिया। ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा, चार्ल्स कोटिया के द्वारा जीवन भारती भवन का निर्माण किया गया था। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन।
रविंद्र भवन का संबंध किससे है? रविंद्र भवन का संबंध किससे है? तो देखिएगा रविंद्र भवन का संबंध यानी ललित कला अकादमी, संगीत कला अकादमी, साहित्य कला अकादमी, यानी तीनों से है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। क्लियर है? चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, गुलाबों के लिए प्रसिद्ध रोज गार्डन कहाँ स्थित है? गुलाबों के लिए प्रसिद्ध रोज गार्डन कहाँ स्थित है? तो देखिएगा शांति पथ में। कहाँ पर? शांति पथ में, याद रखिएगा सभी। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री। देखिएगा किसको राष्ट्रीय स्मारक की संज्ञा दी गई है? किसको राष्ट्रीय स्मारक की संज्ञा दी गई है? तो देखिएगा राजघाट को। किसको? राजघाट को, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, शक्ति स्थल का संबंध किस पूर्व प्रधानमंत्री से है? शक्ति स्थल का संबंध किस पूर्व प्रधानमंत्री से है? तो देखिएगा श्रीमती इंदिरा गांधी। किस प्रधानमंत्री से है? श्रीमती इंदिरा गांधी से, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव। देखिएगा एकता स्थल का संबंध किससे है? एकता स्थल का संबंध किससे है? तो देखिएगा ज्ञानी जैल सिंह से। किससे? ज्ञानी जैल सिंह से है, याद रखिएगा सभी। एकता स्थल का संबंध ज्ञानी जैल सिंह से है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सम्मिलित नहीं है? देखिएगा Mahatma Gandhi, option number A Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi का समाधि स्थल राजघाट कहलाता है। यहाँ जवाहरलाल नेहरू का शांतिवन से संबंध है। इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी का संबंध देखिए शक्ति स्थल से है। अभी हमने पढ़ा था पीछे शक्ति स्थल से है, लेकिन यहाँ पर क्या दिया गया है? वीर भूमि। तो देखिएगा इसका आंसर हो जाएगा हमारा option number C Indira Gandhi, क्योंकि इंदिरा गांधी का जो समाधि स्थल है वह है शक्ति स्थल, लेकिन जो वीरभूमि है पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की समाधि स्थल है। देखिएगा एक बार हम फिर से देखते हैं, महात्मा गांधी का समाधि स्थल राजघाट, जवाहरलाल नेहरू का शांतिवन, इंदिरा गांधी का शक्ति स्थल, लेकिन जो वीरभूमि है ये पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी का समाधि स्थल है। तो ये हमारा सम्मिलित नहीं है, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और लाल बहादुर शास्त्री इनका विजय घाट, ये भी हमारा सही है, यानी कि इनमें से ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि इंदिरा गांधी का समाधि स्थल शक्ति स्थल है। क्या है? शक्ति स्थल। लेकिन जो वीरभूमि है तो वीरभूमि है भारत के पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी का समाधि स्थल। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, निम्नलिखित में से कौन सम्मिलित नहीं है?
देखिएगा शॉपिंग मॉल और विशेषता, यानी जो नेहरू प्लेस है ये कपड़ों के लिए प्रसिद्ध है, नहीं है। दिल्ली हाट खाद्य पदार्थों के लिए ये आपका सही है। करोल बाग साड़ियों के लिए ये आपका सही है। संतोष शॉपिंग आर्केड ये आपके बुटिक्स के लिए प्रसिद्ध है, लेकिन option number A Nehru place आपके सॉरी कपड़ों के लिए प्रसिद्ध नहीं है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ये हमारा सम्मिलित नहीं है। देखिए इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो आपके लिए हम फिर लेकर आएंगे दिल्ली सामान्य ज्ञान से रिलेटेड। अगर वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट करना। और यदि चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, बेस्ट ऑफ लक।